Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. सभी का स्वागत है स्पेशल क्लास। क्लास का टाइटल बड़ा ही मज़ेदार है, समाकलन का लड्डू। ओके, सो इस क्लास में हम कोशिश करेंगे कि समाकलन की प्रोसेस को आसान किया जा सके। कल हमारा टॉपिक जो चल रहा था वो चल रहा था क्षेत्रकलन, जिसको एरिया अंडर कर्व भी कहते हैं और समाकलन के अनुप्रयोग भी जाना जाता है इसको। तो आइए आज क्लासेस को आगे बढ़ाते हैं और कुछ करते हैं कुछ क्वेश्चंस। तो आज का जो हमारा पहला कंसेप्ट मैं उठा रहा हूं आपके लिए, कल जहां पे बात हम रोके थे उसके आगे आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, देखिए जीरो से लेकर के a under root two a x minus x square का integration कैसे करेंगे। ये देखिए under root two x minus x square का integration हमें करना है। डी एक्स बाहर रहेगा integration के सिंबल के, ये इसको हमने बाहर रख दिया। तो पहली चीज़ तो ये मैं कहूँगा, ये आपको सामने कैसा दिख रहा है, ये आपको सामने दिखाई दे रहा है एक वर्ग समीकरण है, ठीक है ना। तो वर्ग समीकरण यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन की कोई भी प्रॉब्लम है मित्रों, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन की किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड लगाने का प्रयास कीजिए, क्योंकि अंदर ये कंप्लीटिंग द स्क्वायर की फॉर्म से हो जाए। तो क्या करना पड़ेगा इसमें, एक तो तरीका मेरे पास कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड है यानी कि पूर्ण वर्ग विधि, और दूसरा है ट्रिग्नोमेट्रिकल सब्सटीट्यूशन या त्रिकोणमितीय प्रतिस्थापन। तो दोनों मेथड से इस सवाल को मैं करके आपके सामने दिखाऊंगा। देखिए कैसे करते हैं इसको। जीरो से लेकर के ए अंडर रूट, यहाँ पर यदि मैं माइनस साइन कॉमन ले लूँ तो ये बन जाएगा मेरे पास एक्स स्क्वायर माइनस का two a x. Okay, minus sign common लेने पर पूर्ण वर्ग बनाना बहुत आसान होता है, तो आपने इसको माइनस साइन कॉमन ले लिया। अब जीरो से लेकर के ए माइनस कॉमन है, देखिए एक्स स्क्वायर माइनस टू है, एक्स की जगह एक्स है और बी की जगह क्या है, ए बैठा हुआ है। तो मतलब कुल मिला के हमें ए स्क्वायर ऐड करना है और ए स्क्वायर माइनस करना है। यहाँ से लेकर के यहाँ तक हमारा फॉर्म बन गया, जीरो से लेके ए, और ये बन गया फॉर्म, मतलब a square minus two a b plus b square, it means ये बन गया मेरे पास एक्स माइनस ए का होल स्क्वायर, ब्रैकेट लगा लीजिए, और ये क्या बन गया माइनस ए स्क्वायर। ओके, अब देखिए यदि जीरो से लेके ए, अगर आप माइनस साइन को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं और dx चलता रहेगा, dx को भूलिएगा नहीं, ठीक है, अभी dx का काम शुरू नहीं हुआ है बट उसको याद रखिएगा। माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा a square minus x minus a का होल स्क्वायर। ठीक है, ये हमारे पास फॉर्मेट बन चुकी है। अब क्या करिए, यहाँ पे देखिए x माइनस ए को आप t मान लीजिए तो ये सिंपल हो जाएगा। लेट x minus a equals to t. तो अगर आप x minus a equal to t करते हैं तो d t by d x कर दीजिए। D t by d x equal to कितना हो जाएगा, वन माइनस जीरो, ओके। तो डी एक्स इक्वल्स टू कितना हो गया, डी टी, ठीक है। तो हमारे पास जो स्ट्रक्चर बनेगी इसके अंदर, अब देखिए लिमिट भी चेंज होगी, तो लिमिट जिस समय x जीरो था उस समय t कितना आएगा, माइनस ए, ओके। और जिस समय x a हो जाएगा तो यहाँ पे t की लिमिट देखिए, जिस समय x इक्वल टू ज़ीरो है, x की वैल्यू ज़ीरो डालिए तो t की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस ए। और जिस समय x की वैल्यू a है तो x इक्वल टू ए डालने पर t इक्वल टू कितना हो जाएगा, zero, because a minus a equal to zero. So d x equal to d t तो बन चुका है। नाउ integration आई को आगे बढ़ाते हैं। अब आप कहोगे सर integration क्या आ गया, क्वेश्चन का नाम आई होता है। चलिए लिमिट लगा दीजिए। देखिए आपके पास x इक्वल टू ज़ीरो पर t equal to minus a, okay, and यहाँ पे क्या हो जाएगा, <clears throat> यहाँ पर आपके पास में ज़ीरो हो जाएगा, ओके। अब इसके बाद इसको हम सॉल्व करते हैं, माइनस ए से लेके ज़ीरो और under root a square minus t square, और डी एक्स की जगह कितना हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए आपके पास जो फॉर्मूला हुआ करता है a square minus x square का, under root a square minus x square का, वो फार्मूला आप यहाँ पर लगा दीजिए, ठीक है। सो ये क्या लग जाएगा, I is equals to, क्या फार्मूला होता है देखिए, integration of a square minus x square का यदि मैं लिखना चाहूँ तो integration of a square minus x square यदि हम लिखते हैं तो इसका फॉर्मूला हुआ करता है x by two under root of a square minus x square plus a square by two sine inverse x upon a. ये होता है formula a square minus x square का, ठीक है ना। तो इस फॉर्मूले का इस्तेमाल हमको यहीं पर करना है, तो बट टी के टर्म में करना है, है ना। तो कैसे करेंगे, a by two under root a square minus t square plus a square by two sine inverse x upon a की जगह टी अपॉन ए, और लिमिट जो है वो चल रही है माइनस ए से लेके ज़ीरो। अब हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, हमें इसको सॉल्व करना है। आइए सॉल्व करते हैं।
<clears throat> ओके, क्रॉप कर लिया मैंने। देखिए लिमिट हमको पुट करनी है, so I is equals to, सबसे पहले t की वैल्यू क्या पुट करनी है, ज़ीरो। अपर लिमिट अपने पास में ज़ीरो है, so a by two under root a square minus zero हो जाएगा, तो ए स्क्वायर माइनस ज़ीरो और plus a square by two sine inverse zero कर दूंगा तो सब कुछ क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। फिर माइनस लोअर लिमिट में आपको क्या पुट करना है, टी की जगह माइनस ए, तो माइनस ए पुट करोगे तो a square minus a square ये तो ज़ीरो हो जाएगा, और plus a square by two into sine inverse minus a upon a. Done, a से ए कैंसिल, अंदर बचेगा माइनस वन, और साइन इनवर्स माइनस वन कितना होता है, minus pi by two. Okay, minus का पाई बाई टू, तो ये हो जाएगा a by two into a और minus a square by two into minus का पाई बाई टू। तो देखिए पहले क्या आ जाएगा, आ जाएगा ए स्क्वायर बाई टू, ये आ गया, ठीक है ना, ए स्क्वायर बाई टू आ गया, और यहाँ पे <clears throat> माइनस ए स्क्वायर प्लस में हो जाएगा पाई अपॉन कितना, फोर, ठीक है। तो ये हमारे पास आ रहा है a square pi by four. ओ, एक मिस्टेक हुई है देखिए यहाँ पे, इसलिए गलत आंसर आ रहा है। यहाँ पर अपर लिमिट में ए के प्लेस पे ज़ीरो रखना था, मैंने रखा नहीं था, तो ये पूरा का पूरा टर्म कैंसिल हो जाएगा। ओके, इसलिए आंसर मिसमैच हो रहा था। यहाँ पे अपर लिमिट में ए की जगह क्या पुट करेंगे, ज़ीरो, और लोअर लिमिट में आप माइन पहले ज़ीरो पुट करेंगे तो ये पूरा का पूरा टर्म कितना हो जाएगा, बट अपन को टी की जगह पे ज़ीरो पुट करना है, ए की जगह पे तो पुट करना नहीं है, तो फिर ये ज़ीरो क्यों होगा। एक बार फिर से चेक करते हैं इस क्वेश्चन को। हाँ, तो देखिए यहाँ से मिस्टेक होना शुरू हुई है। फॉर्मूले में मैंने लिखा था कि हमें जो पुट करना है वो फॉर्मूला होता है यहाँ पे x by two under root a square minus x square plus sine inverse. फिर एक बार मैं फिर से फॉर्मूला लिख देता हूँ, integration of x square, sorry a square minus x square चल रहा ना, हाँ, तो integration of a square minus x square का d x is equals to x by two under root a square minus x square plus a square by two sine inverse x upon a, ये फॉर्मूला हुआ करता है। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, हमें यहाँ पे लिखना था टी बाई टू, क्योंकि वेरिएबल जो है वो टी है। ओके, तो यहीं से गलती हो गई थी, इसको सही कर लीजिए। ऐसी गलतियाँ एग्जाम में भी होती हैं, हम्म, लिखना होता है कुछ और लिख कुछ जाता है, जबकि फॉर्मूले में हमने x बाई टू बताया है तो यहाँ पे टी बाई टू होना चाहिए। अब इसका आंसर बिल्कुल सही आएगा। अब इसको क्रॉप करके एक नए तरीके से फिर से मैं शुरू करता हूँ और इसका आंसर देखते हैं। चलिए, यस, तो ये हमारे पास सिचुएशन आ चुकी है। लिमिट कितनी है, जीरो से लेकर के माइनस ए। अब आइए पुट करते हैं, तो I is equal to सबसे पहले अपर लिमिट जीरो पुट करिए, तो zero by two under root कुछ भी हो जाएगा उससे मतलब नहीं, मतलब पहला पार्ट जीरो हो गया। Okay, plus a square by two sine inverse t upon a, तो ये भी कितना हो जाएगा जीरो, बिकॉज टी की जगह आप क्या पुट कर रहे हैं, जीरो पुट कर रहे हैं। देन उसके बाद माइनस अपर लिमिट हो गया, अब इसके बाद माइनस लोअर लिमिट है, तो लोअर लिमिट में टी की जगह कितना पुट करेंगे, माइनस ए अपॉन टू और under root a square minus minus a का स्क्वायर, जो कि क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो ये वाला पूरा पार्ट ज़ीरो हो गया, और फिर उसके बाद minus a square by two sine inverse minus a upon a, ठीक। तो ये पार्ट कितना हो गया, ज़ीरो, ये हो गया माइनस, माइनस के अंदर ये पार्ट भी कितना है, ज़ीरो, और ये है minus a square by two और upper limit minus lower limit, upper limit है और माइनस लोअर लिमिट है। ये पार्ट तो ज़ीरो हो चुका है, बट यहाँ पे ये प्लस है। देखिए लोअर लिमिट के अंदर जब हम पुट करेंगे तो ये पार्ट प्लस है, तो ये पार्ट आ गया हमारे पास a square by two sine inverse minus का वन, क्योंकि ए से ए कैंसिल हो चुका है, ठीक है। अब ये कितना बन जाएगा आपके पास में, ये बन जाएगा माइनस पाई बाई टू और माइनस, और ये देखिए यहाँ पर माइनस लगा हुआ था, और ये आपके पास जो ये वाला पार्ट था, अभी मैंने इसको ओपन नहीं किया है क्योंकि ब्रैकेट लगा है, तो ये एज अ प्लस ही ट्रीट होगा, ओके। और ये हो जाएगा ए स्क्वायर बाई टू और साइन इनवर्स माइनस वन, एक बाहर माइनस लगा हुआ है तो माइनस वन कितना होता है, माइनस पाई बाई टू, तो माइनस माइनस कितना हो गया, प्लस हो गया, तो आंसर आ गया a square pi upon four. तो इसका जो आंसर बनेगा हमारे पास में ये क्या बनेगा, a square pi upon four. तो ये फाइनली इसका आंसर है a square pi by four. देखिए integration में गलतियों से सावधान रहिएगा, काफ़ी बड़े-बड़े क्वेश्चन हुआ करते हैं जिनकी वजह से गलतियां बड़ी ऑब्वियस होती हैं। तो यहाँ पर जो फॉर्मूला हमने लगाया है ये मैं ये फॉर्मूला है, याद रखिएगा, integration a square minus x square, और यहाँ पे डी एक्स लिखना ना भूलें, x by two under root a square minus x square plus a square by two sine inverse x upon a. क्या किया आज हमने, हमने ये सवाल सॉल्व किया है, integration जीरो से लेके टू ए एक्स, जीरो से लेके a under two x minus a square. अब आइए इसी सवाल को हम दूसरे मेथड से सॉल्व करते हैं, ठीक है, और ये भी बताएंगे कि दूसरा मेथड जानना क्यों जरूरी है।
ये आपके पास क्वेश्चन जो लिखा हुआ है दूसरी मेथड में क्या लगा सकता हूँ। देखिए अगर आपको फॉर्मूले नहीं आते हैं तो एक और बहुत अच्छा टूल है आपको trigonometric substitution. Okay, trigonometric substitution अगर आप कर देते हैं, मतलब त्रिकोणमिति प्रतिस्थापन कर देते हैं, तो उनसे भी ये सवाल हल हो जाते हैं। बट उसके लिए यह है कि आपकी ट्रिग्नोमेट्री थोड़ी मजबूत होनी चाहिए, आपको ये दिखना चाहिए कि मैं इसके अंदर क्या पुट करूं कि ये हल हो जाए। अभी आप मुझसे पूछेंगे कि सर हम क्या पुट करें इसके अंदर, हमें तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। वो इसलिए नहीं दिखाई दे रहा होगा क्योंकि आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी, ठीक है ना। बट यदि आपकी प्रैक्टिस हो जाती है तो आपको दिखाई देना शुरू हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर x के प्लेस पे मैं पुट करता हूँ, यदि मैं यहाँ पे पुट करूँगा तो x इक्वल टू मुझे पुट करना पड़ेगा two a sine square theta या two a cos square theta. मेरे पास दो रास्ते हैं, x equal to two a sine square theta या two a cos square theta. अब आप या तो इसको स्टैंडर्ड फार्मूला बना के अपनी कॉपी में नोट कर लें, और नहीं तो मुझे ये क्यों पुट करने का आइडिया आया, आप देखिए यहाँ पे मैं एक लाइन करके आपको बता देता हूँ। आपके पास जो अं-, अंदर फंक्शन है, वो अंदर फंक्शन आपके पास क्या बैठा हुआ है, देखिए ध्यान से, two a x minus x का स्क्वायर। अगर आप x की जगह पे two a sine square theta या two a cos square theta put करते हो, चलो पहली बार अपन क्या पुट करते हैं, two a sine square theta, तो two into a into x, इसमें x की जगह चलो एक एक लाइन कर देता हूँ, बिल्कुल क्लियर कर दूंगा, two a sine square theta ये पुट किया, और माइनस एक्स की जगह क्या है, two a sine square theta ये पुट कर दिया। देखो जी क्या फ़ायदा बनेगा आपके पास, तो एफ एक्स इक्वल टू आपके पास हो जाएगा, देखो two a into two a कितना हो गया बेटा, फोर ए स्क्वायर और ये साइन स्क्वायर थीटा, और माइनस ये आपके पास four a square sine square theta, और माइनस आपके पास x की वैल्यू जो है ये क्या है आपके पास में, आपके पास x की वैल्यू है टू का स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर लगा हुआ है, ओके, और हमने x की जगह पे आपको क्या पुट किया है, two a sine square theta, तो यहाँ पर आपके पास में हो जाएगा कितना, फोर ए स्क्वायर साइन की पावर फोर थीटा, ठीक है ना, साइन की पावर फोर थीटा, ठीक, डन। अब इससे फ़ायदा क्या है, देखिए इससे फ़ायदा ये है कि फोर ए स्क्वायर बाहर आ जाएगा आपके पास में, x इक्वल टू आपके पास में फोर ए स्क्वायर बाहर निकल आएगा रूट के, तो फोर ए का कितना होता है टू, और इसका कितना हो जाएगा ए, अंदर कितना बचा sine square theta minus sine की पावर फोर थीटा।
तो साइन स्क्वायर थीटा और साइन की पावर फोर थीटा में आप साइन स्क्वायर थीटा ले लें कॉमन, तो अंदर कितना बचेगा, one minus sine square theta, ठीक है ना। और साइन स्क्वायर थीटा का रूट कितना होता है, साइन थीटा, और one minus sine square theta कितना होता है, कॉस स्क्वायर थीटा। तो कॉस स्क्वायर थीटा का रूट कितना आ जाएगा, कॉस थीटा, और टू ए तो बाहर बैठा हुआ है। अब देखिए आपका ये जो फंक्शन इतना उटपटांग सा दिखाई दे रहा था वो इतने से फॉर्म में बन चुका है। तो ये कहलाता है ट्रिग्नोमेट्रिक सब्सटीट्यूशन। ऐसी कुछ चीज़ पुट करो जिससे कि आपका काम जो है वो हल हो जाए, ठीक है ना। तो इसको अपन बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक सब्सटीट्यूशन। ओके, तो फिर क्वेश्चन को स्टार्ट लेते हैं, क्योंकि हमने सीख लिया कि ट्रिग्नोमेट्रिक सब्सटीट्यूशन कैसे करते हैं। अब आपकी मर्जी है, अगर आपको फॉर्मूला आता है तो आप मैंने जो अभी मेथड बताया आप उस तरीके से कर लीजिए, नहीं तो ट्रिग्नोमेट्रिक सब्सटीट्यूशन आप कम से कम आना तो चाहिए आपको। तो चलिए, क्या था हमारे पास, देखिए लिमिट जीरो से लेके ए, और यहाँ पर हमारे पास फंक्शन था टू ए एक्स माइनस का कितना, एक्स का स्क्वायर, और यहाँ पे डी एक्स। तो मैंने क्या कहा आपसे, क्या पुट करो, आप पुट करिए x equal to, okay, x equal to put करना है आपको टू ए और क्या, साइन, साइन स्क्वायर थीटा आपको पुट करना है x equal to two a sine square theta. Clear है। अब देखिए यहाँ पर डी एक्स बैठा हुआ है, क्या बैठा हुआ है, डी एक्स। तो आपको डी एक्स निकालना पड़ेगा। कारण क्या है, क्योंकि आप एक्स वेरिएबल को नए वेरिएबल में लेके जा रहे हो, किसमें, थीटा में। तो यहाँ पे डी एक्स भी किसमें जाएगा, डी थीटा में। तो आपको डी एक्स को डी थीटा में ले जाने के लिए वेरिएबल चेंज करना पड़ेगा। तो आइए कैसे सॉल्व करते हैं इसको देख लेते हैं। तो इसको कर दीजिए d x by d theta, मतलब किसके रिस्पेक्ट में, थीटा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर देंगे। टू ए क्या है, कांस्टेंट है, साइन स्क्वायर थीटा में टू बाहर आ जाएगा, बन जाएगा कितना, टू साइन थीटा, और साइन थीटा का डिफरेंशिएशन कितना होता है, कॉस थीटा। चलो भाई ये हो गया इतना डिफरेंशिएशन। तो यहाँ से आप डी एक्स की वैल्यू निकाल लो। तो डी एक्स की वैल्यू कितनी है, two a into two sine theta, जिसको मैं फोर कर सकता था बट अब नहीं कर पाया तो कोई बात नहीं, चलो कर देता हूँ यार। टू टू ज़ा कितना हो गया, four a sine theta into कितना, कॉस थीटा, और साथ में कितना आ जाएगा, डी थीटा। चलो डी एक्स की भी जुगाड़ हो गई है। अब देखिए अपने पास क्या है, जीरो से लेके ए लिमिट, ये जो जीरो से लेके ए लिमिट थी वो किसकी थी, एक्स की थी, किसकी थी, बट अब नया वेरिएबल कौन आने वाला है, थीटा। तो अपन जो है थीटा की वैल्यू पता कर लेते हैं यहाँ से। तो देखिए यहाँ से आपके पास पे क्या है, आपके पास है, आपके पास है x equal to two a sine square theta. तो यहाँ से साइन स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा, x upon two a, x upon two a, ठीक है ना। तो यहाँ से हम थीटा की वैल्यू पता करते हैं। सबसे पहले x की वैल्यू कितनी है, जीरो है। x की वैल्यू क्या है, जीरो। भाई अगर x की वैल्यू आप जीरो रखोगे तो साइन थीटा भी कितना हो जाएगा, जीरो। तो x की वैल्यू जीरो पे थीटा की वैल्यू भी कितनी मिलेगी, जीरो। अब दूसरी है x की वैल्यू a, x की वैल्यू a रख करके देख लो। अगर आप x की वैल्यू a रखते हो तो मैं इसको सॉल्व ही कर देता हूँ बिल्कुल क्लियर तरीके से। X की वैल्यू a रख दी आपने तो यहाँ पे ऊपर a है, नीचे कितना है टू ए है, a से a क्या हो गया कैंसिल, तो sine square theta is equal to कितना आ गया बेटा वन अपॉन टू। तो sine theta is equal to कितना आ गया one upon under root two, yes और नो, यानी थीटा इज इक्वल टू कितने degree, normally forty five degree. Theta equals to कितने डिग्री फोर्टी फाइव, मतलब pi by four, pi by four. मतलब यहाँ पर जो हमारे पास एंगल आ रहा है, थीटा आ रहा है, थीटा की जो लिमिट आ रही है वो कहाँ से कहाँ तक आ रही है, जीरो से लेके पाई बाई फोर तक की।
Forty five
तो जीरो से लेके पाई बाई फोर तक में, तो ये क्वेश्चन किसमें कन्वर्ट हो गया, देखो अब ये जो क्वेश्चन था इंटीग्रेशन आई कितना देखो चेंज हो चुका है, जीरो की जगह जीरो है, ए की जगह कितना है पाई बाई फोर। लियो भाई ले पुट भी तो करना है हमको, टू ए एक्स, तो टू इंटू ए एक्स की जगह मैंने क्या बताया आपको two a sine square theta, two a sine square theta और माइनस भाई एक्स स्क्वायर है तो टू को कितना हो जाएगा फोर, ए का हो जाएगा ए स्क्वायर और यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो साइन की पावर फोर थीटा और यहाँ पे डी एक्स है, डी एक्स की जगह हमको क्या पुट करना है, ये इतना बड़ा सा टर्म पुट करना है, मतलब multiply by four a sine theta cos theta और क्या डी थीटा। अब हमें इस चीज़ को सॉल्व करना है। देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक सब्सटीट्यूशन जो है बड़ा तो कर दिया इस क्वेश्चन ने अपन को, है ना। तो यदि फॉर्मूला हम याद रखते तो हमारे लिए बड़ा अच्छा रहता, बट अब किसी को याद नहीं है फॉर्मूला तो ये कर सकता है, और प्रूफ भी तो बनना चाहिए, उसके लिए थोड़ी सी ज़रूरत पड़ती है इसकी। आइए सॉल्व करते हैं। देखिए लिमिट है अपने पास में ज़ीरो से लेके कितना पाई बाई फोर। देखिए अंदर क्या हो गया, two a into two a कितना हो गया फोर ए स्क्वायर, और ये भी कितना है फोर ए स्क्वायर, तो मैंने फोर ए स्क्वायर कॉमन ले लिया यहाँ से। ये देखो इसके पास साइन स्क्वायर थीटा है, इसके पास फोर थीटा है, तो लियो भाई दो साइन साइन स्क्वायर थीटा दोनों से कॉमन आ जाएगा। अंदर कितना बचा, यहाँ से तो सब कुछ उठा लिया तो यहाँ बचा वन, और यहाँ पर क्या बच गया साइन स्क्वायर थीटा। ये सारा का सारा मामला रूट के अंदर था। अब रूट के बाहर कौन है, into four a, into four a sine theta cos theta d theta, इतना सारा कुछ जो है रूट के बाहर है। ओके चलिए सॉल्व करता हूँ मैं। हम्म, देखिए यहाँ से फोर ए है, फोर ए स्क्वायर है, बाहर क्या बन के निकलेगा टू ए, और ये कितना है फोर ए, तो टू इंटू फोर ए कितना हो गया एट, कितना हो गया एट। तो यहाँ से टू इंटू फोर ए हो गया एट, तो ज़ीरो से लेके pi by four, two a square cut हो जाएगा टू ए और ये हो जाएगा फोर ए, तो ये हो गया एट ए स्क्वायर। कितना हो गया? Eight a square. Okay, sine square theta का रूट कितना निकलेगा? साइन थीटा, और one minus sine square theta होता है कॉस स्क्वायर थीटा, तो कॉस स्क्वायर थीटा का रूट कितना निकलेगा? Cos theta. Okay, four a तो जा चुका है उधर, इंटू साइन थीटा एक बार और, और कॉस थीटा एक बार और, मतलब ये हो गया साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा, है ना मजे की बात। चलिए I is equal to integration zero से लेके पाई बाई फोर, मैं ए स्क्वायर को बाहर निकाल देता हूँ, मैं एक टू को भी बाहर निकाल देता हूँ। अब देखिए आप ध्यान से, टू को बाहर निकाला तो अंदर कितना बचा? चार। मैं यहाँ पर चार को दो का स्क्वायर लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता? चार है ना, फोर बचा, चार को मैंने क्या लिखा? टू का स्क्वायर। साइन स्क्वायर थीटा को यहाँ पे मैंने लिखा साइन थीटा का स्क्वायर, ये लगा है, और ये है क्या? कॉस थीटा का स्क्वायर। क्लियर है ना? तो two sine theta cos theta का स्क्वायर जो है ये पूरा का पूरा कवर हो गया कि नहीं हो गया? और इसका फोर भी कवर हो गया, मतलब हमारे पास आने वाले समय में क्या मिलेगा देखिए, I is equals to two a square. Okay, integration zero से लेकर के पाई बाई फोर, ज़ीरो से लेकर पाई बाई फोर, ये two sine theta cos theta क्या होता है? साइन टू थीटा होता है। यहाँ पर हो गया कितना? साइन टू थीटा, है ना, साइन टू थीटा है और पूरे का क्या लगा हुआ है? होल स्क्वायर, पूरे का whole square, sine two theta का होल स्क्वायर, और यहाँ पर कितना लगा है? D theta, sine two theta का स्क्वायर इंटू कितना? D theta. अब चलिए देखिए इसको सॉल्व करना है। हम जानते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा जो होता है क्या खुलता है? One minus cos two theta upon two. तो यहाँ पे क्या है? यहाँ पे है साइन स्क्वायर टू थीटा, तो कैसे खुलेगा? वन माइनस, जब एंगल डबल है तो यहाँ टू थीटा की जगह टू थीटा रखोगे तो कितना बन जाएगा? फोर थीटा। तो one minus cos four theta upon कितना? टू। तो यहाँ पर अब अगले स्टेप में लेके चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड में देखेगा, ये देखिए तो कैसे होगा solve. I is equal to two a square, okay, zero से लेके पाई बाई फोर, क्या बनाया मैंने? One minus cos four theta upon कितना? टू, ठीक है ना, one minus cos four theta upon two, और ये कितना हो गया? D theta. सो देखिए यहाँ से टू तो बाहर आ जाएगा, टू से टू क्या कर देगा? कैंसिल। तो I is equal to केवल बाहर बच गया ए स्क्वायर। अब चलो integration करने का वक्त आ चुका है। integration जीरो से लेके पाई बाई फोर, सबसे पहले किसका? वन का थीटा के रिस्पेक्ट में, फिर माइनस जीरो से लेकर के पाई बाई फोर किसका? कॉस फोर थीटा का डी थीटा के रिस्पेक्ट में। क्लियर है ना?
चलिए तो I is equals to a square सबसे बाहर है, डी थीटा का integration कितना होगा, थीटा, और लिमिट कितनी लग जाएगी, जीरो से लेके pi by four minus cos four theta का कॉस का कितना होता है, sine, plus sine four theta divided by four, okay, और लिमिट कितनी, जीरो से लेके पाई बाई फोर। डन। चलिए अब आ जाइए, लिमिट बस पुट करने का काम बाकी रह गया है, तो I is equals to a square, clear है। चलिए पुट करते हैं, पाई बाई फोर, थीटा की जगह पाई बाई फोर, तो अपर लिमिट कितनी आएगी, pi by four, lower limit कितनी है, जीरो, तो माइनस जीरो करने का कोई असर पड़ेगा नहीं, यहाँ माइनस लगाइए। अब पुट करिए upper limit pi by four, देखो वन अपॉन फोर को पहले बाहर निकालो, नहीं डिस्टर्ब करेगा। ये जो फोर था ना, इसको आप बाहर निकाल लीजिए यहाँ पे, तो वन अपॉन फोर बन के आ गया। अब बचा है साइन फोर थीटा, तो साइन फोर थीटा में साइन फोर इंटू कितना, pi by four, upper limit minus sine कितना हो जाएगा, फोर इंटू जीरो जीरो हो जाएगा। अब मजे की बात देखो, फोर से फोर क्या हो गया, कैंसिल, बचा क्या साइन पाई, और साइन पाई कितना होता है, जीरो, तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, वन अपॉन फोर लगा रहे जीरो, तो आंसर आ गया I equal to hmm a square into pi by four, तो answer is pi by four a square. तो मित्रों ये था ट्रिग्नोमेट्रिकल सब्सटीट्यूशन का इस्तेमाल करते हुए इस integration को करना। मगर आपको मैंने बताया था कि यदि आप डायरेक्टली इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से करते हैं तो देखो बहुत जल्दी हो गया था, और पिछले वाले में बहुत सारी ढेर सारी ट्रिग्नोमेट्री लगी। तो मैं कहूँगा कि आप ट्रिग्नोमेट्री वाली मेथड को अवॉइड करें, थोड़ा सा फार्मूला याद करने में मेहनत कर लें। अगर आप इसका फार्मूला याद कर लेंगे तो आपको ये बहुत आसानी से, बहुत ईजी तरीके से integration हल हो गया है। ओके, तो आपके पास जितने भी क्वेश्चन आएंगे जिनके अंदर क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है, जिनके अंदर वर्ग समीकरण बन रही है, तो आपको क्या करना है, उनको आपको वर्ग समीकरण बनाना है, उनको आपको क्वाड्रेटिक बनाना है, उसके बाद आपको सॉल्व करना है, ठीक है ना। तो क्वाड्रेटिक में जो आपके पास फॉर्म बनते हैं, एक बार मैं आपको फिर से रिवाइज कर देता हूँ कि क्वाड्रेटिक में जो आपके पास फॉर्म बना करते हैं वो ये हुआ करते हैं, या तो x square minus a square की फॉर्मेट बनती है, okay, x square minus a square, ठीक ना। तो आपको इसका फॉर्मूला हो याद होगा, x by two under root x square minus a square, okay, plus log of x plus under root x square minus a square, ये फॉर्मेट बनती है। या तो a square minus x square की फॉर्मेट बनती है जो मैंने अभी आपको कराई, या तो ये one upon under root x square plus a square की फॉर्मेट बनेगी, ओके। तो इसका one upon under root x square plus a square का फॉर्मूला आप देख लीजिए क्या होता है, ठीक ना। या तो ऊपर ही ऊपर x square plus a square की फॉर्मेट बनेगी, ठीक है ना। तो ये भी अपने पास में एक फार्मूला दिया हुआ है, है ना, बड़ा सा formula x square plus a square का। और क्या बनेगी फॉर्मेट डायरेक्टली, या तो one upon x square minus a square की फॉर्मेट बनेगी, इसका भी फार्मूला हम पढ़ चुके हैं, one upon two a log of x minus a upon x plus a.
और इसके अलावा क्या हो सकता है, ये बन सकती है one upon a square minus x square की फॉर्मेट। इसका भी फॉर्मूला है हमारे पास one upon two a log of a plus x upon a minus x. और क्या बन सकती है, और बन सकती है under root under root a square minus x square, a square minus x square. तो इसकी फॉर्मेट होती है sine inverse x upon a, sine inverse x upon a. और क्या बन सकती है, और कौन सी फॉर्मेट रह गई भाई, और फॉर्मेट बन सकती है one upon x square plus a square, x square plus a square. तो one upon x square plus a square की यदि फॉर्मेट बनेगी तो हमारे पास जो फॉर्मूला हुआ करता है वो होता है tan inverse x upon a, और बाहर आता है one upon a. Okay, capital ले लीजिए। तो इतनी फॉर्मेट आपके पास में है। अगर ये फॉर्मेट आपको क्लियर है, इनकी प्रैक्टिस आपने कर रखी है, तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर वाला क्वेश्चन आपके पास कहीं बाहर नहीं जाएगा। इनकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, इन्हीं से आपके क्वेश्चंस काफ़ी सारे अच्छे अच्छे सॉल्व हो जाएंगे। ओके, तो मित्रों आज यहीं पर हम अपनी क्लास को विराम करते हैं और हम नेक्स्ट लेक्चर में आपके लिए समाकलन के अनुप्रयोग के एडवांस क्वेश्चन लेके आएंगे और आप इंटीग्रेशन पर ज़बरदस्त अपनी पकड़ बनाए रखें, खूब प्रैक्टिस करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।